आज की इस वीडियो लेक्चेर में मैं आपको जो ट्रिक दूंगा उस ट्रिक से आप कॉडिनेशन कंपाउंड में आईसो मेरिजन से आने वाले किसी भी कॉश्चन को विदिन वन मिनिट में कर लोगे तो ध्यान से देखो बहुत इजी है फर्स्ट इंग आईसो मर किसको बोलेंगे having same molecular formula but different connection होगा तो structural isomer और अगर arrangement different होगा तो stereo isomer जिसमें हम geometrical isomer and optical isomer के बारें बात करेंगे इस वीडियो लेक्चेर में स्रिफ और स्रिफ मैं बात करूंगा structural isomer के बारे में तो very simple है total 4 type है जिसपे based question पूछे जाते है very simple पहला है ionization name से ही clear होगा ionization मतलब जब इसको water में डालोगे तो different iron मिलेंगे तो very simple है iron आपको कहाँ check करना है square bracket के बाहर ये ध्यान रखना अंदर वाला कभी भी break नहीं होता है क्यों क्योंकि जो इसके अंदर होगे वो pack हो गए अब वो break नहीं होगे तो जैसे ये दोनों compound को अगर मैं check करूं तो क्या पहले molecular formula same है yes platinum है 4 ammonia है 2 chlorine है 2 bromine है इसको water में डालोगे तो chloride iron मिलेगा जिसकी agon3 से reaction करोगे तो agcl का precipitate मिलेगा जबकि इसको water में डालेंगे तो bromide iron मिलेगा आप chloride नहीं मिलेगा क्यों क्योंकि अंदर चला गया तो आप agon3 से करोगे तो agbr मिलेगा तो इस type के question बहुत सारे पूछे जा सकते हैं इसलिए ध्यान रखना है यहां पे agbr और agcl दोनों मिलेगा बट यह तीनों एक तरह से क्या होगे different iron देंगे water में इसलिए ironation तो यह देखके पैचान जाओगे इसमें कुछ ज़्यादा effort नहीं डानना है वैसे ही दूसरा होता है solvate या hydrate isomrhythm तो यह name से किलर है different water molecule इसमें होते है जैसे यहां पे 6 water molecule inside में है तो इसको heat करोगे तो इसके mass में loss नहीं होगा इस type से application लेगा लेकिन अगर मैं इसको heat कर दिया तो यह water molecule evaporate हो जाएगा तो इसके mass में loss हो जाएगा तो hydrate isomrhythm या solvate देखके पता लग जागा water molecule बाहर होना चाहिए different लेकिन molecular formula ध्यान दे same होना चाहिए पहले वो check कर लेना जब तक molecular formula same नहीं होगा isomrhythm की बात करना गलत बात है okay linkage isomrhythm very important और काफी बार इसको use करेगा और पूछेगा तो उसके लिए भी fix है जब ambient linkate होगा तभी linkage की बात कर सकते हैं otherwise बिल्कुल भी बात नहीं होगी और ambient कौन है आपको मालूम है cyanide, nitro, thiosanide right तो very simple जैसे for example क्या ये coordination compound linkage होग रहेगा तो yes किसके होजासे इसके होजासे क्यों क्योंकि oxygen भी donate कर सकता है nitrogen तो different linkage होगा different connection होगा तो इसलिए इसका नाम है linkage isomer और ये पहचानवा जागा ambident होना चाहिए वैसे ही last है coordination तो ये भी easily पहचान लोगे इसमें 2 आपका square bracket होना चाहिए 2 coordination compound connected होगे y या sum charge है अब इसलिए x और y कभी भी 0 नहीं हो सकता है जीरो होगया तो कोई connection ही नहीं राइट चाहर जोगा तभी तो attracted रहेंगे जैसे for example ये एक है और ये एक है molecular formula चेक करो ये same है changes क्या हो रहे है तो ध्यान से देखो यहाँ पे 6 ammonia की ligand थे यहाँ पे 5 हुए यहाँ पे 6 cyanide के थे यहाँ पे 5 हुए तो just interchange होगा तो ये दोनों एक दूसरे के क्या कर लाएंगे coordination iso तो ये बहुत ही जी है इसलिए ज्यादा नहीं इसलिए मैंने just to the point बात के बेटा ज्यादा फालतू की बात नहीं करना है वो very simple है ध्यान से देख लो इससे बाहर कुछ नहीं है now next हम बात करते हैं organometally compound के बारे में और that is again very important तो organometally compound किसको बोलेगे जिसमें directly metal attach होगा किसे carbon से that means metal और carbon के बीच covalent type का अगर bond होगा तो उसको बोलेंगे organometally जिसमें ध्यान रखना है some exception है कभी भी metal के cyanide metal के carbide और metal के carbonate इन तिनों को हम organometally compound नहीं बोलते हैं by the way इसमें metal का direct connection है कारवन से बट इसको organic metallic नहीं बोलते हैं क्योंकि इसमें ionic character बहुत ही जादा है generally covalent character होना चाहिए जादा से जादा तो point के लिए रो गया तो इन तिनों को नहीं मानते इसके type तो organometallic में sigma bonded हो सकता है राइट सिरिफ sigma bond बन सकता है pi bonded हो सकते हैं and sigma and pi bonded ये वाले हो सकते हैं sigma bonded वाले जैसे R2ZN डाइलकाइल जिंक वाले हो गए RMGX गरिगनारेजन्ट जो काफी यूज करते हैं organic के इसमें R2CD डाइलकाइल कैडमियम ये भी यूज करते हैं थोड़ा mild ये निकलियोफाइल है tetra ethyl lead जहांपे lead और carbon के बीच bonding है anti-knocking agent बोलते हैं similarly TICL4 ये organometallic नहीं है लेकिन aluminium वाले जो है carbon से attach है jingloronata catalyst polymerization reaction में यूज होता है तो ये ध्यान लगना तो इसमें ध्यान से देखो सब में sigma bond बना हुआ है metal और carbon की बीच इसलिए इसको बोलेंगे sigma bonded और ये सब के सब क्या आपके organometallic compound है ध्यान लगना चार option दे करके पूछा जा सकता है similarly pie bonded वाले में important है GS salt बोलते हैं उसको right जहांपे platinum platinum आपका हो गया तो definitely coordination number 4 है तो square planer 3 chlorine है और एक alkene का double bond यहाँ पर pie bond donate होता है इसलिए pie bonded बोलते हैं तो ध्यान से देखो ऐसे question में आपको number of sigma bond पूछा जा सकता है total sigma केतने हैं तो count करो 1, 2, 3 और ये 4 ये तो platinum के हो गया alkene के 4 हो जाएंगे 4 hydrogen वाले 8 और ये दो bond में एक sigma होता है एक pie होता है तो total 9 हो जाएंगे इस type से आपको पूछा जा सकता है और जो सबसे very important है that is sigma and pie bonded जो metal carbonil के नाम समझानेंगे इसमें mono हो सकता है by हो सकता है और poly हो सकता है mono मतलब एक ही central metal atom है mono type by मतलब दो central metal atom है दोनों सेम जी हो सकता है different भी और poly मतलब दो से जादा है central metal atom तो metal carbonil के बारे में इस chapter में पढ़ना है major हमारा point यह है इसलिए इस कौँप detail में समझेंगे तो just ये introduction हो गया जो आपको clear होना चाहिए now very important point की bonding in metal carbonil को पुरा detail में मैंने explain क्या बहुत easy way में समझा है द्यान से समझो carbon monoxide में सब को मालूम है bond order 3 होता है M.O.T. theory से सब जानते हैं जिसको मैंने यहाँ पे दिखाया भी है कि यहाँ पे यह जो oxygen अपना lone pair था 2-6 और 2-8 electron दोनों का octet complete है तो यह है आपका carbonil अब क्या होता है कि यह जो carbon पे lone pair है वो carbon lone pair देता है metal को sigma bond बनते हैं फिर metal के पास भी D-subshell में कुछ ना कुछ electron होंगे तो metal इसको CO को देता है और CO को कैसे देता है तो इसके anti-bonding में तो चुकि फिर से bond बन रहा है तो पहला sigma होता है रेस जितने होता है pi होता है इसलिए यह pi bond इसलिए sigma pi दोनों यहाँ पे connection होता है जब भी इस type का हो जब ligand आपका metal को electron दे रहा हो तो sigma bond बनेगा और metal फिर आपको ligand को दे रहा है तो pi bond और इस type की bonding को बोलते है synergic bonding धियान रखना synergic bonding जहाँ पे sigma pi दोनों form हो रहा है donation वही point है यहाँ पे donation of loan pair of electron ligand जो है वो metal को दे रहा है और कैसे दे रहा है तो metal के पास vacant orbital होना चाहिए तभी दे पाएगा इसलिए d orbital लेते है similarly donation of d electron metal के पास जो अपना d electron है वो देता है ligand को ligand को कहाँ पे देगा तो anti bonding molecular orbital हो जैसे co का मैंने mot diagram बनाया है जो कि सब को मालूम होता है मैं last वाले दिखाया हूँ तो यह pi होते हैं यह sigma 2pz यह pi star वाले है यह खाली है तो metal ने जो electron दिया है वो कहाँ जा रहा है pi star वाले में यह भी पूछा जा सकता है co के कहाँ जा रहा है pi star वाले में तो यह point आपको clear होना जहीए bonding कैसा होता है वो भी समझाया है कि जब carbon आपका loan पेर देगा metal को तो sigma bond बनेंगे फिर metal जब carbon के anti bonding में डालेगा तो pi बनेंगे और दोनों को फिर एक साथ दिखाए कि यह sigma है और यह वाले जो है वो pi है तो इस टाप की bonding को synergic bonding बोलते है तो यह तो सब को समझ माजाता है इसका application कैसे लेगा वो तो very important यहीं पे है ध्यान से देखो बेटा कि metal पे अगर negative charge increase होगा तो that means metal के d orbital में ज़्यादा स्यादा electron है तो bond order जो carbonil का होगा carbon और oxygen के बीच का वो कम होगा कैसे ध्यान से देखो और समझो कि metal पे negative increase होना मतलब इसमें ज़्यादा स्यादा electron हो रहा है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा इधर bonding करेगा तो ये जो triple bond है ये इधर की तरफ shift होंगे राइट बस मज़ना आ गई तो ये bond इधर की तरफ shift होता जाएगा मतलब ये triple 3 bond हो सकता है 2 bond में convert होने की कोशिश करेगा तो इसलिए मने लिखा है कि metal पे negative बढ़ेगा तो back bonding बढ़ेगी तो ये अगर इधर की तरफ bond बढ़ा रहा है तो ये bond oxygen की तरफ shift हो जाएगा ये दोनों electron इसलिए bond order carbon और oxygen की बीच का कम होगा तो bond length क्या हो जाएगा ज़्यादा हो जाएगा इसलिए के बहुत question पूछेगे ध्यान रखना और vice versa ultra अगर इधर कम होगा electron तो ये bonding इधर की तरफ बढ़ेगी तो इसका bond order बढ़ेगा bond length कम होगा और इसका इधर की तरफ bonding होने से carbon और metal के बीच का strength बढ़ेगा question कैसे पूछे आ सकते हैं यहाँ पे मैंने आपको example भी लिया है MnCO6 plus charge है CRCO6 VCO6 minus है तो सम्मे अगर आप ध्यान से देखो तो अगर metal और carbon के बीच bond का पूछा जा रहा है कि किस में ज़्यादा order होगा तो definitely सबस्यादा 3 में होगा क्यों क्यों कि vanadium पे क्या आगा minus तो minus आने करें से ज़्यादा से ज़्यादा back bonding होगी तो metal और carbon के बीच bond बरहेंगे तो अगर metal और carbon के बीच का bond का पूछा जा रहा है तो सबस्यादा 3 में फिर उससे कम 2 फिर उससे कम 1 क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पे metal पे negative है यहाँ पे इसका उल्टा carbon और oxygen के बीच पूछा जाए इसलिए क्यों को carefully read करना है carbon और oxygen के बीच का पूछा जाएगा तो ध्यान से देखो minus वाले में क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा metal डोनेट कर रहा होगा तो यह bond इधार की तो carbon oxygen का क्या हो जागा कम हो जागा bond order तो सबसे कम किसम होगा 3 में इसलिए 1 सबसादा फिर 2 फिर 3 तो इस टाप के question पूछे जा सकते हैं दियान देना very important है नाव next और गोने metallic compound में structure के बारे में बात होगी तो सबका जो basic point है और जो रफी सर का trick है वो यह है कि आपको central metal atom का जो nearest noble gas होगा उसके इतना electron कर देना है चुकि यह मनें बता ही रखा है इसमें 100% आपका central metal atom कोन होगा 3D series का तो उसका nearest noble gas कोन होगा क्रिप्टन उसका atomic number के तना 36 तो आपको देखना है कि उसका EAN effective atomic number 36 हो रहा है कि ने बस यही point है द्यान देना EAN को 36 कर देना है कैसे द्यान से देखो NiCO4 क्या इसमें 36 हो रहा है nickel का खुद का electron केतना हो गया 28 atomic number कोई charge नहीं तो 28 और यह 4 bond बना जाए हर bond का 2 लेना आपको तो 28 plus 8 केतना हो गया 36 follow हो रहा है EN rule तो यह अपना stable है Tetrahedral है SP3 इसके बारें बता रखना हूँ वैसी FeCO5 तो iron का हो गया 26 electron कोई charge नहीं कारबोनील neutral ligand है CO5 5 है तो 5 का 10 लेना डबल करना है क्योंकि यह जो भी electron होंगे वो 2 electron होंगे एक loan पर मतलब 2 electron तो कितना हो गया 26 plus 10 36 मतलब यह भी follow कर रहा है EN rule को द्यान से देखो बस आपको EN को follow कराना है क्योंकि इस case में होगा ही follow चाहे कैसे भी करके इसका structure trigonal bipyramidal हो गया SP3D updation क्योंकि 5 बारें राइट similarly CRCO6 chromium केतना होगा 24 और यहाँ पे 6 है तो plus 12 हो जाएंगे 6 का double 12 तो total electron 36 अगें देखो nearest noble gas 6 है तो octahedral हो जाएंगे तो इस सब में follow हो रहा है वो case जहाँ पे follow नहीं होगा तो क्या होगा ध्यान से देखो जैसे MnCO5 तो manganese का 25 और CO5 है तो 10 तो कितना हो गया 35 अब इसको क्या करना है 36 तो इसके पास दो रास्ते हैं 36 कैसे कर सकता है एक electron gain कर करके इसलिए क्या कर लेगा ये minus तो right तो इसलिए ये एक अच्छा क्या हो जागा oxidizing isn't oxidizing वो होते हैं जो other को oxidize करें itself reduce हो तो पूछा सकता 4 option दे दिया which is better oxidizing isn't तो कभी भी MnCO5 इस form में रहेगा ही नहीं बेटा या तो वो इस form में चला जाएगा to complete the noble gas configuration इसलिए मैंने बोला कि कार्बोनिल के case में always EN rule follow होता ही है और नहीं तो dimer बना लेगा अगर ऐसा नहीं किया तो dimer बनाएगा दो molecule तो क्या हो जाएगा Mn2CO10 यहाँ पे होगा इसका structure very very important है बट structure बनाने में फिर से वही पॉंट द्यान लगना है कि आपको दोनों मैंग्नेज का electron कितना कर देना है 36 तो अभी मैं structure की बात करूंगा वैसे MnCO6 है तो यहाँ पे 25 प्लस 12 कितना होगा 37 अभी एक electron निकानना चाहेगा तो इसलिए यह कहां चला जाएगा प्लस में तो यह एक अच्छा क्या हो जागा reducing agent तो again MnCO6 exist नहीं होगा ऐसा भी question पुछा सकता है which cannot exist which is better oxidizing agent which is better reducing agent सबका why fund आ रहा है कि 36 करना है चुकि 37 हो गया तो एक electron lose करेगा दिसलिए एक अच्छा reducing agent होगा या तो ऐसे कर सकता है वैसे COCO4 कोबाल्ट है राइट दोनों को सेम मसमझ लेना यह कोबाल्ट है यह कारबोनील है तो कोबाल्ट का होगा 27 और इसका 8 that is 35 again इसको एक electron चाहिए तो minus कर सकता है तो again यह एक अच्छा क्या हो जाएगा आपका oxidizing agent या फिर यह भी क्या कर सकता है dimer में चला जाए फिर से इसका structure important है कितने breeze ligand होंगे everything पुझा जा सकता है तो अब हम बात करते हैं structure के बारे में now next इसके structure that is very important Mn2CO10 के structure कैसे बनाएंगे तो आपको अगर नहीं मालुम है तो आपको simple एक point बताया है nearest noble gas जैसा इसका electron हो जाना चाहिए manganese में कितना electron आपको मालुम है 25 इसको कितना चाहिए 11 electron 36 होने के लिए right तो कैसे होगा ध्यान से देखो तो यह CO कितने हो गए 5 क्योंकि 10 है तो 5 इसको 5 इसको तो कितना हो जागा 35 तो इसलिए एक manganese manganese के बीच bond बना देना है यह sharing वाले हो जाएगे तो कितना हो जाएगा 36 कैसे manganese के 25 था तो 24 अभी तक bonding नहीं क्या है और 25 वाला एक एक बनाया है तो यह दोनों में count होंगे तो अभी कितना हो गए 26 यह और यह 10 CO के एक bond मतलब 2 electron right तो 36 होगे इसके भी 36 अब इस पर बेस कोशन कैसे पूछेगा कि इसमें कितने ब्रीजिंग कार्वोनील है तो एक भी कार्वोनील ब्रीजिंग नहीं है जीरो एंसर हो जाएगा और क्या पुछा जा सकता है सिनर्जिक बांडिंग यह जतने भी कोशन पूछे जाते है दूसरा CO2 CO whole 8 तो अगेन वहीं सेम पॉइंट के अगर नहीं मालूम है यह सब इस्टेक्चर देख करके डरना नहीं हमें करना क्या है कोबाल का 36 करना है कोबाल खुछ कितना है 27 अब इसको और कितना चाहिए तो आपको मालूम है टोटल 9 एलक्रोन और चाहिए और हमारे पास कार्बोनिल केतना 8 तो पहले 3-3 हमने दोनों को दिया तो यह दियान से देखो इसलिए मैंने यह दिखाया यह कोडिनेट बॉन्ड वाला है तो यह 6 आगे तो 27 पलस 6 केतना हो गया 33 अभी भी 3 एलक्रोन कम पर रहा है तो कोबाल्ड क्या करेगा 27 में से 24 एलक्रोन को तो बॉन्डिंग में यूजने करेगा 3 एलक्रोन को करेगा और 3 एलक्रोन से 3 बॉन्ड तो अब यह 2-2 एलक्रोन काउंट होंगे राइट तो 6 एलक्रोन हो जाएंगे तो द्यान से देखो वही चीज़ क्या है पोबाल्ड यह सिंगल सिंगल दिखाया है तो 27 था अभी इसका 24 जो बॉन्डिंग में यूजने हुआ और 3 एलक्रोन को यह दिखाया जो कि 27 हुआ यह इससे एक बनाया तो यह दोनों इसके भी count होंगे उसको भी count होते हैं right क्योंकि covalent bond में ऐसा ही होता है फिर यह वाले भी count होंगे और यह वाले भी count होंगे तो द्यान से देख लो 24 पलस यह 6 तो 30 हो गया और इधर से यह 3 2 और 2 और यह 2 तो 6 कितना हो गया? 36 तो और रहल आपको देखना है कि 36 हो रहा है कि नहीं तो यह stable हो गया अब इसमें क्या पूछा जा सकता है same way breathing carbonil केतना है तो breathing carbonil इसमें केतना हो जाएंगे 2 synergic bonding हो रही है yes terminal metal carbonil bond केतना है तो terminal 3 और इधर 3 तो 6 हो जाएगा उसका answer metal metal के बीच bond है yes one mortal metal bond है तो इस type के question पूछेगा और पूछे जाते है इसलिए ध्यान लगना है trick का एक ही fund है आपको central metal atom का 36 electron करना है क्योंकि effective atomic number को यह follow करेगा है और जाते जाते गयान की बाद that is very important कि nickel plus 2 को अगर पहचानना हो solution में कि nickel plus 2 का आयन है की नहीं तो आप dimethyl glioxime डाल दे dimethyl glioxime का अंतलब क्या है C double bond N पे OH जो होता है उसी का H अटा करके माइनस आया है तो इसको बोलते है oxime और dimethyl मतलब 2 methyl होंगी तो इधर भी C double bond N OH हो गया तो oxime उसमें methyl तो dimethyl glioxime इसमें दोनों nitrogen donor होते है जो nickel plus 2 से coordinate होते है यहाँ पे ध्यान से देख सकतो 1, 2, 3, 4 और 5 यह 5 member की ring बनती है तो NIDMG2 इसका color ध्यान रखना है blood red color होता है खुन जैसा color तो very important कहीं पे भी nickel plus 2 को पैचानना और dimethyl glioxime डालो अगर red color आ रहा है तो definitely वही है 100% तो इसलिए यह salt analysis में use भी होगा important है दूसरा silver mirror test right organic estimate में काफी use करते है right तो उसमें actually AG किसमें होता है plus 1 में AG NH3 whole 2 यह भी एक coordination compound है जो कैसे बन सकता है जब silver chloride की reaction excess of NH4OH से करा देंगे तो silver central metal हो गया यहाँ पे ammonia या as a ligand का काम करेगा तो यह compound बनते है यह एक अच्छा oxidizing agent होगा क्यों को कि silver यहाँ पे क्या है plus 1 में जो 0 में जाना चाहेगा छापा वाले right बता रखाऊ यह सब trick आप को तो इसलिए यह अच्छा oxidizing agent है इसलिए यह aldehyde को acid में convert कर देता है right बट ketone को नहीं करता है तो वहाँ पे use भी करता है organic में वैसे ही एक failing solution है right जिसमें actually copper plus 2 में होता है right और यह वाला एक big complex होता है यहाँ पे द्यान से देखो दो acid group है इसमें और दो OH है तो यहाँ से यह by-dental ligand का का काम करता है यहाँ और यहाँ से तो again इसमें important point क्या copper plus 2 से कहाँ पे जाता है plus 1 में यह भी क्या use होता है यह भी aldehyde को oxidize कर देता है acid में right only ketone को नहीं तो यह दोनों use होते हैं organic chemistry में तो यहाँ दोसका importance था तो I hope यह आपको structural isomer and metal carbonil अच्छे समझ में होगा अगर यह पूरा समझ गए बेटा है तो आप कोई problem को आप यूं कर लोगे thank you